जेहन मेरे प्यारे दोस्तों मार इस चैनल एक्स्टेम आपका स्वागत देखें यहां पर 30 जन्वरी 2024 को उत्राघंडल लोक्षिवायो के द्वारा यहां हरिद्वार के द्वारा वेबसाइट के बेस के अंतरगत पर आप देखें का गुलमनाईग प्रुष पी एसी और आई आरबी परिक्षा दोजार चॉबिस कलर नॉटिफिकेशन यहां पर अपडेट किया गया है अगर इक बात करेंगे तो फायर स्टेशन सेकेंड ऑफिसर्स एंड प्लाटून कमांडर से मेल पी एसी ओबिक किया गया है आई आरबी एक सब्सक्राइब करेंगे ताकि जो भी इंफॉर्मेशन हमारे दोर आपके लिए प्रुवाइड किया जाता है तो उसका नॉटिफिकेशन आपके पास सम्वाइफर उबलब हो जाएगा जैसे कि इसक्रीन पर देख रहे होंगे कि नॉटिफिकेशन अपडेट किया गया 31 जन जिसे कि यहाँ पर लिखा गया है उपनिरिक्षण नागरिक पुलिस और अधिशूज नाकुल पदों की संक्या यहाँ पर क्या है अगर बात करेंगे तो 65 फ्लस 43 पोस्ट है ठीक है 108 पोस्ट है टोटल इसके अंतरगत पर हो गया अगर बात करेंगे सबसे पहले उपनिरिक सब्सक्राइब और उसके बार में उत्राखंड परभावित और और फेंच संबंधियों के लिए 5 परसंट रिजर्वेशन है तो एक पोस्ट यहाँ पर अपडेट है अनारेक्षित के अंतरगत पर 35 में से अगर बात करेंगे तो 10 पोस्ट क्या है फीमेल के लिए रिजर्व पिर उसके बाद में से एक से प्रॉस्ट बरस के लिए और अभी सूचना की बात करेंगे तो यहाँ पर उसके बात करेंगे तो यहाँ बात करेंगे उसके बाद में यहां पर दिया गया पूरीसनिक के लिए एक पोश्ट रिजर्व है बिश्के बाद में सथाड़िक याग दाउग पोश्ट पर황ु और नफGS के लिए रिजर्व हो तो इसका अंतरगत पर age limit काफी important हो जाता है, minimum age limit 21 and maximum 28 होनी चाहिए, sectioning अहर्तता की बात करें तो भारत में बिदी द्वारा इस्तापिर, विश्व विद्याले द्वारा से सनातक उपा दिया, सरकार द्वारा मानेता प्राप्त, उसके समकक्ष है, कोई sectioning योगेता धारन होना और उब निरिक्षंग नागरिक पुलिस और अभी सूशना पद पर सीधी भरती के लिए पुरुष एवंग महला ब्यारतों के लिए नियूंतम सारी घरतता नियूंबत होगी, अनारिक्षित हो गया, अनुसुची जाती, अन्ये पिस्रावर्ग और आर्थी रूप से कमज जरू सेंटिमीटर और फिमेल के लिए 147 सेंटिमीटर यहां पर हाइट होनी चाहिए और सीने की माप की बात करेंगे तो अन्रिजर्व के लिए सेडूल कास्ट और इसके बाद में ओबिसी के लिए और एकोनोमिकल विकर सेक्षन के लिए 78.8 सेंटिमीटर फुलाने के 5 सेंटिमीटर प्लस होना चाहिए उसके बाद में महलाओ की वेट केवल लिए जाती है यहाँ पर अगर वेट की बात करेंगे तो 45 केज आपका वेट होना चाहिए अगर सारीक दक्सता परिक्षा की बात करेंगे तो क्रिकेट बॉल थो है मेल के लिए 50 मिटर और फीमेल के 20 मिटर उसके बाद में लंभी कूद 13 फिट और फीमेल के रिएट फिट हो गया में और इसके बाद में चिनब हो गया के वल पुरू से ब्यारतों के लिए पांच बार चिनब करना है मेल कंडिडेट के लिए और दोड़ वह चाल की बात करेंगे तो 5 km है 30 मिनट के अंतरगत प बात करेंगे तो सल्ट रेस हो गया 25-4 मीटर के वल महला ब्यारतों के लिए 29 सेकेंड का यहां पर चीज होना है ठीक है ना जिसे देशिए यहां पर कहा गया कि चिकित से किये जो परिक्षण हो गया अगर इसी के अंतरगर मेडिकल जो टेस्ट होना है लिकित परिक्षा के परांत मेरिट के अधार पचाहिनी तब ब्यारतों को क्या किया जाएगा स्वास्ते प्रिक्षण है तू बुलाया जाएगा और दृष्टी एवंग आग में 6-6 और दूसरे आग में 6-9 से कम नहीं होनी चाहिए अर्थात बिना चसमे के दाहने हाथ के काम करने वाले ब्या है थोड़ा सा सटा घुटना सपाट पैर और उसके बाद में बूर लेग वेरिकोस वेन हो गया और हकलाना और विकलांगता और अन्य विक्रतिया या समझ चाहिए जो उप निरिक्षण नागरिक पुलिस और अभी सूसना की डूटी के में किसी भी परकार का बाद ता उत् पर उत्रागंड यहां पर बात करेंगे तो और और यहां पर बात करेंगे तो और फेन को 5% दिया जाता है तो अन्रिजर्वी बेस में दो सेटेहां पर रिजर्व होगी देखिए 89 पोश्ट है जिसके अंतर गता मिनिमम में एज लिमेट ट्वेंट और मैक्जिमम ट्वेंट होना चाहिए इंपोर्टेंट क्वालिकेशन भारत में पीटी द्वारा चाहिए और भूत पुरु जो सैनिक है उसके लिए इंटरिमेट या उसके इक्वेलेंट इसके समकक्षियों होना चाहिए ठीक और उसके बाद में वर्यता दी जाएगी आपने प्रादिशिक से नामत दोश्ट का जौब किया जिए आपके पास में एंससी का भी फर्मान प परवती सेत्र में जिसके पास में हिल सैट टीङे उसके हाइड एक सो बासर दासं मलव स्की जरो वन हंडे स्कीट इस सेंट्यमेटर आपके हाइच होनी चाहिए एक सो बासर दसमेटंग आपकी बात करेंगे तो यहाँ पर अन्यजर्भी कैटेगरी के लिए सेडूल तो 76.5 cm और फ्लान के बाद में 81.5 cm होना चाहिए और इसके बाद में सारी परिक्षा की बात करेंगे क्रिकेट बॉल थो 5 मिटर लंबी कूट 13 मीटर तेरे फिट हो गया चीनिंग हो गया यहां पर 5 बार और दो और वचाल होगी 5 km 30 मिनट में और दंड बैठाग हो गया 2 मिनट 30 सेकेंड में 40 दंड और 60 सेकेंड के अंतरगत पर पचास बैठाग होगी इसके अंतरगत पर भी वही देखें विजन अगर बात करेंगे तो 6 by 6 होना चाहिए दूसरा 6 by 9 होना चाहिए वही वर्ण रंद दता है शक्ता जो पहले बात कई में 1,500 इसके अंतरगत पर फीमिल में रिजर्व नहीं अधर वेकबट क्लास में 3 सीट हैं और उसके बाद में आर्थी रूप से कमज़ रुख के लिए 2 सीट है जिसके अंतरगत में बिचस्वाइफ पोस्ट होगी जिसमा Fayt everywhere में और इसके अट शक्रावास में कोई रिजर होना चाहिए और भूतपुर सैनिकों के लिए सेक्षण योगयता इंटर्मीडियर विज्ञान वर गया उसके समक्ष अर्थता होनी चाहिए सी पॉइंट कहा गया है केंदे राज्य सकाद्वारा किसी माने था प्राप्त सस्तान से कम से कम छे माह का सेटिफिकेट इन सेक्षन के लिए 16 2017 के हाइट और उसके बार में फिमेल के लिए 152 cc measure minimum होना चाहिए ठीक हम की बाद में कंगे जी करायन के अंतरक्त पर 190 cm और उसके बाद में फिमेल के लिए 16aza achit cheers और प्रवती से नहीं के लिए ऐध म के लिए 162.6 cm और में पीमेल के लिए 147 cms होन common फ्लाने के बाद में 5 प्लस 83.8 cm होना चाहिए सेकिंड पॉइंट के बाद करेंगे परोती से तो और सेडूल का ट्राइब के लिए अब इस्टुटेंटों के लिए अब बात करेंगे तो फीम प्लसinals 64, 5 cm और उसके बात की बात करेंगे में 40 कि ऐस्ट चकी मेड़ लें male के लिए और female के लिए 8 feet और उसके बाद में चीनिंग अप की बात करेंगे केवल पूरू से भारे पाच बारे हुरत नमर की बात करेंगे दोड़वर चाल हो गया 5 km तीस मिनट के अंतर गत पर उसके बाद में 200 मीटर 40 सेकंड के अंतर गत पर और 5 नमर की बात करेंगे तो दंड बैठा हो गया क्योल पूरो से ब्यारत हो एक तो सबसे पहले फर्ष्ट पॉइंट में कहा गया है दो मिनट 30 सेकंड के मैं 40 दंड और भी पॉइंट कहा गया है इसके अंतर गत पर लिखित परिक्षा के अपरांत मेरिट के अधार पर चैनिये तब ब्यारत्यों को स्वास्त परिक्षा है तू बुला जाएगा चिकित साब बोड द्वारा मुख्यता मानों शरीर की कम्यों यथा नाक नहीं वह वह हो गया लेक्स हो गया फ्लैट फूट और वेरी को जो बेंट चाहिए आपकी जाज इसका अंतर गत पर की जाएगे थोड़ा सा इसको ध्यान में रखेगा इस लिमिट मिनिमम्म 21 हो मैक्जिमम के है 28 है एक जुलाए 2024 को आपकी एस मिनिमम 21 और मैक्जिमम कितनी होनी चाहिए 28 होनी चाहिए यह चीज आपको ध्या आपके लिए यहां पर प्रोवाइट कर दिया और चीज देखते हैं नैस्नलिटी की बात कही जाती ही चीज आप समझते हैं कोई वतानी के आवशकता नी क्रेक्टर सही होना चाहिए क्योंकि आपका वेरिफिकेशन पुलिस थाने से हो जाता है ठीक ना जिस इस इस्टेट क कोई चीज में यहां पर बात करूंगा देखिए हाँ पर कहा गया सुल्क सासनादे संख्या दिनांक 23 सितंबर 2022 वा सासनादे संख्या जो भी है दिनांक 14 ऑक्टूबर 2022 के करम में मानिया आयो के निर्णाई दिनांक 142022 के अनुपालन में ब्यार्टों को परिक्षा सुल्क एवंग प्रोसेसिंग सुल्क से छूट परदान की गई है इसके अंतरगत पर फॉर्म फीस आपको फॉर्म फीस पर ही नहीं करना अगर ऑफिसेल वेबसाइट की बात करेंगे तो पीसी डॉट यूट जो भी डॉट इन पर जाकर आपको फॉर्म फील करना वैसा तो इंपो सौड़े रूप से समझ गये होंगे उत्राखंडी के अंतरगत पर जो पुलीस विभाग के अंतरगत पर विग्यवति जो जारी किया गये है तो जो भी आपके फॉर्म बने के लिए इंपोर्टेंट इंफॉर्मेशन था सौड़े रूप से इस वीडियो के अंतरगत पर आ झाल झाल झाल